पहस सरोकार सुबा धर्मशाला और चंबा में दो बार लगे जटके ओडीशा के जंगल में पेड़ पल लटकी मिली महिला क्रिकेटर राजश्री स्वेक की लास परिवार ने बताया मरडर यूपी उर्जा मंत्री अर्विंद शर्माने की प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी से मुलाकात प्रधान मंत्री जी से मिलका रुनकालिया शिर्वाद नमस्कार मैं हूं मैयूरी सिर्वास्ताव आप देख रहे हैं प्राइम टीवी वक्त हो गया है उत्तर प्रधेश की बड़ी खबरों का गोरकपुर में सूबे के मुख्या योगी आदितनाथ चार दिवसी दोरे पर हैं जानकारी के मुताबिक सियम योगी आदितनाथ ने गोरक नाथ मंदिर में भरमण का निरुक्षड किया है बतादे की आगामी खिजडे मेले को लेकर निरुक्षड किया सियम ने वहीं पर मौजू स्रधालों से बाचीत की जानकारी के मुताबिक सियम चार दिन के दोरे पर हैं और कई कार्क्रमों में शिर्कत करेंगे डिप्टी सियम केशो परसाद मौर फिरोजाबाद पहुचे जहां उन्होंने कहा कि हमारी सरकार जल जीवन मिशन योजना की अंतरगत घर घर पानी पहुचाने का काम कर रही है पानी उतना खर्च करें जितनी जरूरत हो क्योंकि आने वाली पीड़ी को पानी की समस्या से जूजना पड़ सकता है साथ उन्होंने कहा कि फिरोजाबाद के ग्रामीर इलाकों में स्वयम सहायता समू के हिसाब से लोगों को स्वयम लंबी बनाने का काम किया जा रहा है प्रियाग राज में पूरे देश के साथ ही मकर संक्रांती का पर्व तीर्थ राज प्रियाग में बड़े ही स्रध्धा और आस्था के साथ मनाया जा रहा है तो वहीं मकर संक्रांती के पर्व पर संगम में आस्था का सेलाब उमर पड़ा है गंगा, यमना और सोरसती की त्रिवेडी पर अलग ही छटा है सुभा से ही स्रधालू आने की शुरू हो गए है वही बड़ी संख्या में साधु संत और स्रधालू ने मा गंगा की गोद में आस्था की डुपकी लगाई सब्सक्राइब की टीम है जो की घृटा पर पहना था ताकि लोगों को किसी तरह की को यह सुभदाना हो फुरा हमारा जो मेला एरिया है से टीवी कमरे की निजर में है और इसके सेंट्राइज माउन्टरी हम लोग आये ट्रिपल सी के माध्यम से कर रहे हैं वहां पर विभीनि अच्छा लग रहा है बहुत ही अच्छा लग रहा है लेकिन मुझे मेरी मन की इक्षा थी और मुझे मेरी इक्षा पुड़ा हुआ और बहुत ही मज़ा है बहुत ही अच्छा लग पर सुर्य भगवान धनूरासी से निकल कर मकरासी में परविश्च करते हैं इसमें सुर्य परमपवित्र गाट पर परमपवित्र गंगा इबना सुर्श्वति महियां जी के संगम घाट पर सांध करके ब्राह्मनों को उचित दान देकर उनका अशिर्वाद प्राप्त करके अपना और अपने जीवन और पित्रों का उधार करने के लिए यह पर मनाया जाता है मांगत हैं से इन्होंने हमको पूरा किया मनकमना इसलिए हम लोग पूरा परिवारा है नोडा से और बना रहे हैं ठंड नहीं ज्यादा नहीं है कहां ठंड हो कुछ भी ठंड नहीं है मकर संकरांती पर कानपूर में स्रधालों की भीड लगी हुए हिंदू धर्म में मानना है कि आज के दिन गंगा इसनान करने से पापो से मुक्ति मिलती है लेकिन कानपूर जिला प्रसासन हिंदू धर्म की आस्था किसाथ खिलवार करते हुए नजर आ रहे हैं बतादे कि नमामी गंगे प्रोजेक्ट के तहट अधिकारियों ने केवल लिखा पढ़ी में ही गंगा को स्वच किया है तो वही नगर निगम और जल निगम की अधिकारियों की मिली भगस से गंगा में सिवर का पानी गिर रहा है करवास के मेंने के बाद देखा है तो जो मकर सक्रांति आई उसमें देखा है तो हिंदु धरम की जो आस्था है वह पूरी तक बवैस्ता कर देखा है सब्सक्राइब करें लोगों की आस्था है उसका कहीं नहीं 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 जाना चाहिए पर भी देखा जा तो कहीं नहीं पहले भी प्रैम टीवी ने खबर चलाए थी उसको लेविल कम नहीं हो रहा नहीं सब्सक्राइब करें है लोगों सब्सक्राइब करें यह तो अर्मावें का सब्सक्राइब के तहए तो कहीं नहीं देखा तो नगाले कि बड़ी लापवाई सामने जा रही है जिला पसान ना पर दोई में पतनी ने सरयाम शरावी यूवक की पिटाई कर दी जिसके बाद वीडियो वाइरल हो रहा है जिसमें परिजन सरावी यूवक को पिटते हुए दिखाई दे रही है बेरहमी से पिटाई के चलते यूवक उठने की हालत में भी नहीं दिख रहा है तो वहीं पुलिस पूरे मामले की जाच में जुटी है पूरा मामला का च्छोना थाना शेत्र के गाओं भानपुर का है गाजियाबाद मोधी नगर में धूमधाम से लोहडी का तोहार मनाया गया जहां सामाजिक संगठन द्वारा लोहडी के तोहार का आयूजन किया गया बतादें की कारक्रम में 2022 में जन्मी बच्चियों को मुखतिती बनाया गया इस दोरान कारिक्रम में पहुची बच्चियों की माता-पिता को सम्मानित भी किया गया तो वहीं बड़ी संख्या में इस्थानी, लोग और सामाजिक राजनी तिक हस्तियां भी पहुची और एया में ट्रैफिक पुलिस और एक किनर का वीडियो सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है बता दें कि इन दिनों सडक सुरक्ष अभियान के तहत यातायात पुलिस हाईवे पर वाहनों को रोक कर चालान कर रही है इसी को लेकर जब एक किनर की कार को यातायात पुलिस ने रोका तो गाड़ी में बैठी एक किनर सडक पर उतर गई और ताली पीखने लगी जिसको देख हाईवे पर हंगामा होने लगा बात बढ़ती देख यातायात प्रभारी ने चाला को समझा कर सीट बेल्ट पहनने को कहा और छोड़ दिया इस पूरी घटना का वीडियो अब वाइरल हो रहा है पूरा मामला अजीत मलकोतवाली शेत्र के अनंतराम टोल का है और अया में पल्टे ट्राला में बाइक सवार टकरा गया जिसमें तीन लोग गंभी रूप से घायल हो गए जिसके बाद घायलों को अंबूलेंस की मदद से सामुदाइक स्वासकेंदर में भरती कराए गया जहां हालत गंभीर देखते हुए घायलों को सेफ़ाई के लिए रेफर कर दिया गया घटना की जानकारी होते ही पुलिस घटना अस्तल पर पहुची और जाच शुरू कर दिये जो एकसिएटल है एक टकाइड नवाय हुई है जिसमें दो पेशेंट को हैड इंजरी है और एक फैक्चर है इसको शेफिक टीरिफर किया रहा है इनको बैसिक ट्रीप्मेंट कट दिया गया है बेसिंग एंसिजिग और इंजिकस मगरा दे दिया गया है हालत कैसे बने हैं हालत लोग है इस्टेवल है लेकिन है तो स्रीटेस के लिए से फिर्ट रहे हैं अधर से आ रहे हैं जा रहे थे लाता गाली चला रहा था ट्रक पल्टा वहां पर बंदिली नीमीं कीडरी थे उसे पर चाहते ट्रक में घुश गया जाके कितने लोग थे आप आप पर अच्छे थे हैं क्या नाम है औरया में इस समय दबंगों के होसले बुलंद हैं मामला औरया जिले का है जहां एक वीडियो बेला थाना शेतर का वाइरल हो रहा है जिसमें कुछ दबंग एक यूवक को बेरहमी से पीट रहे हैं जिसके बाद पुले से जागी है और यूवक की तहरी पर मामला दर्ज कर आरोपियो को हिरासत में ले लिया गया है और एया में रेडी मेट की दो दुकानों में लगी भी सडाग से लाखो का सामान जल कर खाक हो गया जिसके बार लोगों ने आग पर काबू पाने की कोशिश की लेकिन आग के विक्राल रूप के आगे किसी का बस नहीं चला घटना की जानकारी फायर ब्रिगेट को दी गई दोरान फायर ब्रिगेट ने बड़ी मुश्किल से आग पर काबू पाया पूरी घटना सदर के संजय गेट के पास की है उत्तरप्रदेश की खबरों में इतना है देज़ुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहे है प्राइम टीवी के साथ आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोगा